Be fine music. Be fine music.
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं mukesh kumar आप सभी का स्वागत करता हूं आज के स्पेशल वीडियो में। जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते हो, जॉब प्लेसमेंट चैनल मध्य प्रदेश का एकमात्र यूट्यूब चैनल है जिसके माध्यम से आप एजुकेशन के साथ साथ शिक्षा भर्ती, अतिथि शिक्षक की कोई भी लेटेस्ट खबर होती है उसकी बेहतर एनालिसिस सहित डीपली जानकारी जान सकते हैं। इसके साथ ही पीईबी के द्वारा जो कोई भी एग्जाम है, साथ ही कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन है, उसकी बेहतर एनालिसिस सहित डीपली जानकारी जानने के साथ सटीक जानकारी यदि आपको जानना है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस रखें। जिस प्रकार हम देख सकते हैं कि पीईबी ने इससे पहले एक हफ्ते पहले अपना जो एग्जाम शेड्यूल है वो फ्रेंड्स हटा दिया गया था, पुनः जो एग्जाम शेड्यूल है, कैलेंडर है, वो जनरेट कर दिया है, जिसमें जो उनके अंतर्गत परीक्षाएं जो होना है वो फ्रेंड्स नई डेट के आधार पर यह परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। इससे पहले भी मैंने वीडियो जाहिर की थी तो स्पष्ट ही कर दिया था कि वर्ग तीन की जो एग्जाम डेट है बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, तो संभवतः मैंने कहा था कि हंड्रेड परसेंट यह डेट अब फिर से पोस्टपेड होगी। तो आखिरकार आप देख सकते हैं पीबीपी पीईबी के जो फ्रेंड्स होम पेज पर जैसे ही हम एंटर करेंगे, मैं आपको पीईबी की साइट पर भी लेकर चलूँगा, सीधा आपको लाइव बताऊंगा। तो वहां हम देखेंगे कि पीईबी के एग्जाम कैलेंडर की जो टाइम टेबल डेट है वो अभी कंफर्म नहीं है फ्रेंड्स, हो सकता है फिर भी यह आगे बढ़ सकती है, लेकिन अब यह तो स्पष्ट हो गया है कि ये दिसंबर में यह एग्जाम नहीं होंगे। वर्ग तीन की जो नवीन परीक्षा डेट कब जारी होगी, कब होंगे एग्जाम, आखिरकार यह परीक्षा होगी या नहीं होगी, अब तो संभावना यह हो चुकी है कि क्या परीक्षा यह आखिर हो ही नहीं सकती। क्या जो अभ्यर्थी हैं जिनने फ्रेंड्स एग्जाम डाले डालने के लिए फॉर्म भरा था, उनके फ्रेंड्स यदि एग्जाम नहीं होते हैं तो क्या रुपये पैसे वापस होंगे या इसके लिए पुनः आवेदन किए जाएंगे। आखिर ऐसा क्यों है कि एग्जाम अभी तक या एमपी में क्यों नहीं कराए जा रहे हैं। तो स्पष्ट कर दूं, जब से जो पीईबी नियंत्रक थे एस के भदौरिया, जिनकी कोविड नाइन्टीन के कारण फ्रेंड्स है मृत्यु यानी एक्सपायर हो चुके थे, तो तब से पीईबी कंट्रोलर के पद पर अभी भी कोई भी फ्रेंड्स वहां पर कार्यरत नहीं है, जिसके लिए हम देख सकते हैं कि जो एग्जाम है वो लगातार पोस्टपेड हो रहे हैं। अब पीईबी की साइट पर हम जैसे ही जाएंगे तो आपको सबसे पहले बताएंगे कि नर्क तक की जो नियुक्ति होने के लिए भी आवेदन निकला है, नोटिफिकेशन निकली है, उसके यदि आवेदन जब तक है वहाँ पर नियुक्ति नहीं हो जाती है आवेदन के आधार पर, तब तक हम देख सकते हैं यह जो एग्जाम है आगे बढ़ते जाएंगे। तो लेट्स को चलते हैं पीईबी की साइट पर और देखते हैं विस्तार से जानकारी।
जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, ये पीबी का होम पेज ओपन हो चुका है। आप भी इसे कर सकते हैं। सबसे पहले हम देख सकते हैं जो इधर कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, उसको मैं जूम करके आपको बता दूं। इस कॉन्टैक्ट पर आप कभी भी बात कर सकते हैं। शिकायत हेतु ईमेल है और साथ ही टोल फ्री नंबर दिया गया है। इसके माध्यम से आप जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो मैंने कहा था कि जो वर्ग तीन की डेट है आखिरकार फिर से पोस्टपेड हो जाएगी। तो एग्जाम आप देख सकते हैं पोस्टपेड किए गए हैं, डेट आगे बढ़ाई गई हैं। तो डेट यह कब रखी गई है उससे पहले मैं स्पष्ट कर दूं कि पीबी जो देख सकते हैं भोपाल नियंत्रक यानी प्रतिनियुक्ति पद हेतु आवेदन पत्र के लिए यह फ्रेंड्स हम देख सकते हैं नोटिफिकेशन निकाली गई है। इसी वजह से जो देख सकते हैं लगातार जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपेड होते जा रहे हैं, क्योंकि परीक्षा कंट्रोलर की नियुक्ति ही नहीं है पीईबी पर, तो इसी बारे से एग्ज़ाम नहीं हो रहे हैं। परीक्षा कार्यक्रम को जैसे ही हम इंटर करेंगे तो आपके सामने 2021 का जैसे ही हम देख सकते हैं तो एग्ज़ाम कैलेंडर अब आपके सामने आ चुका है। इसे जूम करके हम देख सकते हैं जैसा कि पशुपालन डिप्लोमा प्रवेश परीक्षा, तो इसकी डेट एंट्रेंस टेस्ट है। मैंने पहले ही कहा था एंट्रेंस टेस्ट हो सकते हैं लगातार, आप देख सकते हैं इनकी डेट बढ़ाई गई थी, अब नवंबर में रखे गए हैं। ये देख सकते हैं कृषि विकास है मध्य प्रदेश भोपाल के अंतर्गत जो विस्तार अधिकारी की जो परीक्षा थी पुनः कराई जा रही है। इसकी रिक्वायरमेंट टेस्ट हम देख सकते हैं डेट आ चुकी है। जबकि पुलिस से आरक्षक भर्ती के लिए लगभग पाँच हज़ार से अधिक पद रखे गए हैं। समूह वर्ग भर्ती 2020 में हेतु जो पुनः परीक्षा कराई जा रही है, वहीं समूह दो वर्ग की भी संयुक्त पुनः परीक्षा कराई जा रही है, जो कि धांधली के आधार पर वहीं देख सकते हैं। अब सबसे बड़ा इधर देख सकते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा एलिजिबिलिटी टेस्ट है, एक रिक्वायरमेंट टेस्ट है, नहीं है एलिजिबिलिटी टेस्ट है, यह देख सकते हैं। इससे पहले दिसंबर यह डेट दिखाई दे रही थी, अब देख सकते हैं यह 2022 तक फ्रेंड्स पहुंच चुकी है। जबकि वहीं देख सकते हैं 2020 में इसके आवेदन फॉर्म जनवरी में सबमिट हो चुके थे, आज तक यह परीक्षा नहीं हो सकी है। तो अब अभ्यर्थी थक चुके हैं, देख सकते हैं तैयारी कर चर और कब एग्जाम होंगे अब यह संभव ही नहीं है। आप देख सकते हैं पूरा एग्जाम शेड्यूल जारी कर दिया है, मई तक के एग्जाम 22 तक के रखे गए हैं। तो फ्रेंड्स हम देख सकते हैं जैसे ही पद नियुक्ति होती है पीबी कंट्रोलर की और जैसे ही मेरे वहाँ के अधिकारियों से बात होगी तो आपको रूबरू करा दिया जाएगा। जब तक के लिए आप इसी तरीके से हमारे चैनल से जुड़े रहें और बेल आइकन को प्रेस रखें, जिससे आपको पल पल की अपडेट भी प्राप्त हो सकेगी। धन्यवाद।